अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। जी मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह और मज़े में। जी आज मैं बनाने जा रही हूँ एक नई रेसिपी। जी ये है जी लाहौरी फ़िश, बिल्कुल होममेड मसालों के साथ मैं आपके साथ बनाऊँगी, आपको बताऊँगी कि किस तरह से बनती है। और आप ट्रस्ट करें कि जब आप एक दफ़ा ये बनाएंगे तो आपको इससे अच्छी फ़िश की रेसिपी कहीं नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है जी फ़िश है, फ़िश फ़िले हैं, इसमें कांटा नहीं होता। मैंने तकरीबन ये डेढ़ किलो फ़िश है मेरे पास, जिसको मैंने ले लिया। मैंने इनको बड़े बड़े पीसेस में काट लिया है, क्योंकि इसमें कांटा नहीं है तो मुझे इसकी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं होती कि बच्चे किस तरह से खाएंगे किस तरह नहीं। अगर आप चाहें तो आप सिंपल विद बोन और without bone any kind of fish आप इसके लिए ले सकते हैं। जो स्पाइसेस हमें चाहिए वो मैंने सारी इस जगह पे रख दिए हैं और अब आपको अगर नोट करना है तो आप कर लें। सबसे पहले जी लिया है मैंने सॉल्ट, सॉल्ट लिया है मैंने वन टीस्पून, ज़्यादा सॉल्ट नहीं लिया क्योंकि फ़िश में ऑलरेडी सॉल्ट होता है। उसके बाद जी लिया है चाट मसाला, तकरीबन आधा टेबल स्पून ऑफ चाट मसाला मैंने ले लिया है। कोई भी चाट मसाला आप ले सकते हैं। लहसुन पाउडर है, ये है तकरीबन वन स्मॉल टी स्पून। उसके अलावा जी मैंने अजवाइन ली है, अजवाइन भी है जी वन क्वार्टर टी स्पून। साथ मैंने ली है क्रश चिलीज़ वन टेबल स्पून, क्योंकि ये मैं ज़्यादा डालूँगी। उसके अलावा मैंने ली ली सूखे कुटे और भुने हुए धनिया, सूखे धनिया वो मैंने लिया है जी एक टेबल स्पून। और सुर्ख मिर्च लिया है मैंने एक एक पूरी है, उससे थोड़ा सा ज़्यादा, एक वन एंड हाफ आप कह सकते हैं। और साथ ही हल्दी, हल्दी में तकरीबन क्वार्टर टी स्पून। उसके अलावा मैंने ये ले लिया है जी बेसन। इस बेसन को मैंने क्या किया है जी, पहले मैंने भून लिया है फ्राइंग पैन में और इसको मैंने अलग से ठंडा करके रख लिया है। ये तकरीबन चार से पाँच चम्मच हैं, टीस्पून नहीं टेबल स्पून। फिर बता रही हूँ कि मैंने बेसन लिया, बेसन को मैंने भूना, भूनने के बाद मैंने इसको ठंडा कर लिया और ये चार से पाँच टेबल स्पून लिए हैं मैंने और इस सब चीज़ों को हम इकट्ठा कर लेंगे। तो अब जाते हैं जी हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो कि है फ़िश को। सबसे पहले हमने फ़िश को लेना है एक बड़े से खुले बोल में। आप जब कोई बर्तन लेंगे जिसमें आपको फ़िश को आपने मैरिनेट करना है, ऑलवेज़ हमेशा मैरिनेशन के लिए बड़ा बर्तन लें, ताकि जब आप उसको मैरिनेट करें तो आपके पास स्पेस हो उसको अच्छे तरीके से मिक्स करने के लिए। क्योंकि अगर बर्तन छोटा होगा तो आप उसको अच्छे तरीके से मिक्स नहीं करेंगे। और ये कोई भी चीज़, बेशक आप वो चिकन बना रहे हैं, फ़िश बना रहे हैं, कोई भी मैरिनेशन जो है उसका सारा का सारा दारोमदार वो डिपेंड करती है आपकी marination, the way you are marinating your food. तो जी सबसे पहले हमने एक बड़े बोल में ले लिया फ़िश। अब मैं ये सारे सूखे मसाले जो मैंने आपको ऑलरेडी बताए हैं वो मैं इसमें ऐड करूँगी। जी मैंने आप आप देखें कि मैंने जो प्लेट पकड़ी है इसमें सिर्फ बेसन ऐड नहीं हुआ, वो बाकी सारे के सारे मसाले इसके अंदर ड्राई स्पाइसेस इसमें ऐड हैं। और अब हम इसको करेंगे मिक्स अपनी फ़िश के अंदर अच्छे तरीके से। अगर आपको लगता है कि आपको मैरिनेशन करने में कोई प्रॉब्लम हो रहा है, लाइक आपको लग रहा है कि फ़िश बहुत ज़्यादा ड्राई है, क्योंकि मेरे फ़िश चूँकि मैंने ये ये फ्रेश फ़िश मैंने ली थी, लेकिन मैंने इसको फ्रेश को लेने के बाद मैंने इसको फ्रीज़ कर दिया था। तो जब मैंने उसको डीफ्रॉस्ट किया है तो ऑलरेडी इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी आ गया है। अगर आपकी फ़िश फ्राई जो आपने करनी है, अगर वो आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें एक तकरीबन आप कह लें एक से दो चम्मच पानी या आप इसमें एक से दो चम्मच लेमन जूस के भी ऐड कर सकते हैं। डिपेंड्स कि आपकी फ़िश अगर ड्राई है। मेरी फ़िश को बिल्कुल किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप देखिए मैंने सिंपल स्पाइसेस डाले हैं इसमें और इसको मैं अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर रही हूँ। इसको आपने टाइम देना है और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है ताकि आपका जो पूरा ड्राई स्पाइसेस थे वो वो स्प्रेड हो जाएँ होल फ़िश पे इवनली। अब उसके बाद जब ये आप इसको कर लेंगे अच्छे तरीके से मिक्स, आप एक दफ़ा उसको नज़र एक नज़र देखें, अगर सारी जगह पे एकदम से सब लग गया है तो आप जो आपने भुना और जो आपने भुना हुआ जो बेसन लिया हुआ था वो तीन से चार चम्मच जो आपने लिए थे वो आप लेंगे और वो आप इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसमें मैंने कोई पानी ऐड नहीं किया। आप देखें आपके सामने मैरिनेशन हो रही है, मैंने कुछ भी ऑफ कैमरा इसमें ऐड नहीं किया, ना पानी ना लेमन जूस, कुछ भी नहीं। लेकिन अगर आपको लगेगा कि आपकी फ़िश बहुत ज़्यादा ड्राई है तो feel free to use a little bit of water, और अगर वाटर नहीं है तो आप थोड़ा सा लेमन जूस भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इस सारी फ़िश को ले रही हूँ और उसको मैं अच्छे तरीके से मैं उसको मिक्स कर रही हूँ ताकि जो मैंने बेसन भी उसके ऊपर लगाया है वो भी इसके ऊपर आराम से लग जाए। बहुत अच्छी रेसिपी है, मज़े की रेसिपी, आप यकीन करें, आप ट्राई करेंगे जब लोग ये फ़िश आप लोग तो आप लोगों के बाहर की फ़िश खाने का दिल नहीं करेगा। ये बेटर देन रेस्टोरेंट की आपको टेस्ट करेगी बेशक। और एंड डजेंट मैटर कि अगर आपके पास बोनलेस है, फिलेज हैं या आपके पास विद बोन है, क्योंकि मुझे बोन वाली मैं इसलिए नहीं लेती कि मेरे घर में बच्चे हैं तो हम लोग इतनी एहतियात से खाना मुझे ख़ुद भी पसंद नहीं है, तो मेरे घर में हमेशा बोनलेस फ़िश फ़िश ही यूज़ होती है। स्पाइसेस जी सारे लग गए हैं, ऐड हो गए हैं इसके अंदर। अब मैं इसको रख दूँगी मैरिनेशन के लिए। फ्रिज में नहीं डाल रही क्योंकि मुझे फ्रिज में बहुत ज़्यादा इधर के लिए किसी भी फूड को रखना अच्छा नहीं लगता। अभी मैंने इसको रखा है, इसको मैं एक से दो घंटे ओवर द शेल्फ़ रखूँगी। एक घंटा मुझे लग रहा है कि मेरे पास है क्योंकि मैंने अभी टाइम देखा है तो डिनर में अभी एक घंटे का टाइम है। तो मैं इसको मैरिनेट करूँगी, मैरिनेट हो जाएगी तो हम ऑयल को रख देंगे गर्म होने के लिए। अब जनाब फ़िश हमारी हो चुकी है मैरिनेट, तकरीबन एक से डेढ़ घंटा गुजर चुका है और मैंने इधर रख दिया ऑयल फ्राई करने के लिए। इसको मैं करूँगी डीप फ्राई। अगर आप चाहेंगे तो आप इसको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे डीप फ्राई फ़िश का ज़्यादा मज़ा आता है। तो अब हमने हमारा ऑयल हो चुका है गर्म जी, तो चूल्हा हमने ऑन कर दिया था लो टू मीडियम फ्लेम पे, और क्योंकि मुझे ये लगता है कि अगर आप इसको हाई फ्लेम पे करते हैं फ्राई तो ऊपर से फ़िश हो जाती है अच्छे तरीके से फ्राई, बट अंदर से उसका कच्चापन रह जाता है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि इसको लो टू मीडियम रखें ताकि आपकी फ़िश अच्छे से फ्राई हो जाए। चूँकि ये बोनलेस है, इसको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आप ये कह लें कि दो से तीन मिनट, चार मिनट एक साइड पे, फिर हम इसके साइड चेंज कर देंगे और फिर तीन से चार मिनट दूसरी साइड पे, like eight seven to eight minutes में ये फ़िश हो जाती है फ्राई। चूँकि ये फ़िश बोनलेस है इसलिए मुझे इसकी टाइमिंग का पता है। अगर आपकी बोन वाली है तो आप उसको दो से तीन मिनट ज़्यादा या उसका एक्स्ट्रा देंगे।
तो मेरी फ़िश हो रही है फ्राई, मैंने इसकी साइड अभी ये करनी है चेंज क्योंकि तीन से चार मिनट ऑलरेडी हो चुके हैं। अभी मैं इसकी देखें, आपको पहले ही पता लग, लग रहा होगा कि ऊपर गोल्डन सा कलर आ गया और बड़ी खूबसूरत सी उसकी कलर चेंज हो चुका है और ये फ़िश हमारी एक साइड से हो चुकी है रेडी। अब हम इसकी साइड करेंगे चेंज, जैसे इसकी साइड हो जाएगी चेंज उसके बाद हम तीन से चार और मिनट देंगे और उसके बाद हम फ़िश को निकाल लेंगे। हमारी फ़िश हो जाएगी फ्राई। बहुत easy and very quick recipe है। अगर आपके कोई गेस्ट आ रहे हैं और एकदम से आपको कोई चीज़ बनानी है तो आप देखें जो मैंने स्पाइसेस इसमें यूज़ किए हैं वो आपके किचन में हमेशा मौजूद होते हैं। कुछ ऐसा नहीं है जिसके लिए आपको बाहर जाना पड़ेगा। अगर फ़िश आपके फ्रीज़र में मौजूद है उसको निकालें, मैरिनेट करें और आप यकीन करें कि अगर मैरिनेशन का टाइम नहीं भी है तो भी अच्छी बनती है। लाइक अगर मैरिनेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छी बनती है, उसके स्पाइसेस मुझे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। लेकिन मैंने बहुत दफ़ा मेरे अगर गेस्ट कोई आ गए हैं और मुझे जल्दी में मैंने फ़िश बनाई है तो वो भी बहुत अच्छी बनते हैं। और जब जब मेरे घर में गेस्ट आए उन लोगों ने इसको खाया और सब लोगों ने मुझसे इसकी रेसिपी ज़रूर पूछी। और एक चीज़ मैं आपने नोट की होगी कि मैंने इस फ़िश में कोई भी साबुत मसाला नहीं डाला। मैंने ज़ीरा या सूखा धनिया मैंने कुछ भी इसमें साबुत नहीं डाले हैं क्योंकि वो जब मेरे बच्चों के या मेरे हस्बैंड के मुँह में आते हैं तो उनको ज़्यादा पसंद नहीं आते। तो मैं हर चीज़ डालती हूँ बट उसको मैं कूट के डालती हूँ, उसको मोटा मोटा कूट लेते हैं, बस मोटा मोटा कूटा हुआ डालते हैं ताकि आपको फ्लेवर चाहिए, आपको उसका टेक्सचर बेशक नहीं भी आएगा तो भी ठीक है, क्योंकि कुछ लोगों को अच्छा लगता है, मेरे घर में ये चीज़ नहीं खाई जाती है। तो मैं जब भी कोई चीज़ बनाती हूँ, जब मैं खाना बनाती हूँ, कोई भी मैं सालन बनाती हूँ, आप लोगों ने नोट किया होगा कि मैं खाने में सारे स्पाइसेस मैं ग्राइंड करके डालती हूँ क्योंकि मेरे घर में ये चीज़ पसंद नहीं की जाती कि अगर आपको प्याज नज़र आ जाए या अदरक का कोई पीस मुँह में आ जाए या लहसुन का कोई पीस मुँह में आ जाए। तो मैं इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखती हूँ। इस तरह फ़िश भी आप देखें तो मैंने जो स्पाइसेस इसको लगाए हैं ये सारे उसके साथ बिल्कुल चिपक गए हैं। लाइक और जब आप खाएंगे आपके मुंह में कुछ नहीं पता चलेगा कि आपके मुंह में सूखे धनिया आ रहा है या कोई ज़ीरा आ रहा है या क्या आपके मुंह में आ रहा है। तो बहुत अच्छी फ़िश बनती है, ट्राई कीजिएगा और अपनी फैमिली के साथ ज़रूर इंजॉय कीजिएगा। आज मेरे घर में भी फ़िश डे है, लाइक मैंने कोई नान रोटी साथ कुछ भी नहीं बनाया, साथ मैंने ग्रीन चटनी है मेरी पुदीने एंड धनिया की ग्रीन चटनी है, साथ मैंने इमली आलू बुखारे की चटनी घर में बना के रखी हुई है। और जिस चीज़ को ज़्यादा स्पाइसी चाहिए होगा वो इसके साथ सराचा सॉस को ऐड कर लेगा। तो that's it, ये हमारे घर में जी आज होने वाला है डिनर। मैंने कहा मैं रेसिपी बनाने लगी थी तो मैंने कहा आपके साथ शेयर करती हूँ क्योंकि मेरी बहुत सारी फ्रेंड्स को ये मेरी रेसिपी पसंद है, मेरे गेस्ट को रेसिपी पसंद है, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ, आप भी इसको बनाएं, इंजॉय करें अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, और फिर मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो ये है जी फाइनल लुक और देखें बहुत अच्छा लग रहा है, ऐसे लग रहा है जैसे आप बाहर से ख़रीद के लाए हैं, लेकिन आप बिलीव करें कि ये आपको बाहर से कहीं ज़्यादा अच्छा इसका टेस्ट आपको लगेगा। प्लीज़ इसको आप ट्राई ज़रूर करें, मुझे बताइएगा कि कैसी लगी आपको रेसिपी। एंड प्लीज़ अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर दें और मेरे आ, मेरी वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें with your friends and your family. मुझे बहुत अच्छा लगता है जब न्यू सब्सक्राइबर्स मुझे मैसेज करते हैं या कुछ उनके आ, अच्छे कमेंट्स आते हैं तो मुझे उस दिन मेरा दिन बहुत अच्छा गुजरता है। तो मैं इंतज़ार करूँगी आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स का। अपना रखें ख्याल, मुझे रखें अपनी दुआओं में याद। मिलूँगी कल आपके साथ एक नए व्लॉग के साथ या नई रेसिपी के साथ, सेम टाइम पे सेम चैनल पे मिलते हैं कल। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।